नहीं आया रे।
बाबू भैया आलू पक गए जल्दी आके खा लो। आ जाओ। क्या कर रहे हो? कल क्यों बुला रहे हो उनको? सब कुछ निपट जाने दो तीन चार दिन बाद बुलाना उनको। जाओ।
तो तीन चार दिन के बाद बुलाऊं?
हाँ जाओ।
प्रोग्राम में थोड़ा चेंज रहने का। संडे को आ, हाँ? संडे को मस्त नहा धो के आ, हाँ? और आना मैं तुम्हें घर पे आके दे के जाऊंगा। संडे को आ, संडे पक्का।
पक्का ना?
चलो ये अभी देख लेते हैं।
चलो।
हाँ।
चलो।
तो एनसीवीटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जब छात्रों ने अपने रिजल्ट चेक किए तो उनका रिजल्ट आ चुका था, लेकिन इस रिजल्ट में बहुत सारी गड़बड़ी थी। वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग के सब्जेक्ट में यहाँ छात्रों को जीरो जीरो नंबर दिया हुआ था, जिससे छात्रों के मन में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा था कि कहीं वे फेल तो नहीं हो गए। इसके बाद एनसीवीटी की वेबसाइट सर्वर प्रॉब्लम के कारण खुलना भी बंद हो गई। जब खुल करके आई तो यहाँ पर रिजल्ट देखने के ऑप्शन को ही हटा दिया गया। फाइनली डीजीटी की तरफ से अब एक नोटिस जारी किया गया है। इस नोटिस में यह कहा गया है कि आईटीआई छात्रों के रिजल्ट 7 सितंबर के बाद जारी किए जाएंगे। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं, 2022 exam result will be declare on और आफ्टर सेवेंथ सितंबर 2022, यानी कि छात्रों को यहाँ पर 7 सितंबर 2022 तक पेशेंस बनाए रखना है। घबराना नहीं है क्योंकि धीरे-धीरे करके ही रिजल्ट जारी होंगे। एक खुशी की बात है कि जैसा मैंने सुबह की वीडियो में आप लोगों को बताया कि आईटीआई में ग्रेस मार्क्स का सिस्टम भी रहता है, तो डीजीटी ने इस बार यहां पर अनाउंस कर दिया है कि फेल छात्रों को ग्रेस मार्क्स दे करके पास कर दिया जाएगा। यानी कि अगर आप कुछ नंबरों के कारण आईटीआई के एग्जाम में फेल हो जाते हो तो ग्रेस मार्क्स दे करके आपको पास कर दिया जाएगा। वैसे ग्रेस मार्क्स के ऊपर पूरी जानकारी मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में दे दी है, एक बार जाकर के ज़रूर चेकआउट कर लीजिए कि अगर आप फेल होते हो तो किस तरह से आपको ग्रेस मार्क्स दे करके डीजीटी पास करने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की ये अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। आज की इस अपडेट के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।